अब हम समझेंगे कि सबसे पुराना धर्म कौन सा है। sanatana-dharma सबसे पुराना धर्म। धर्म का मतलब याद रखना, जो ऐसे व्यक्ति से प्रेम और सेवा करना सिखाए जो शाश्वत है, उसका नाम है धर्म। sanatana-dharma सृष्टि के सर्जन से प्रारंभ, यहां पर कहा गया है sanatana-dharma सृष्टि के सर्जन से प्रारंभ में अस्तित्व में है। यह सृष्टि आरंभ कब हुई? ब्रह्मा जी के इक्यावन साल पहले। श्रीमद् भागवतम के दूसरे स्कंद के अनुसार ब्रह्मा जी का अभी इक्यावनवां वर्ष चल रहा है। हमारे और ब्रह्मा जी के समय की तुलना भगवत गीता के आठवें अध्याय में की गई है। उसमें लिखा है कि चार युगों को इकट्ठा करने से एक चतुर्युग होता है। चार युगों को इकट्ठा करने से एक चतुर्युग होता है। ऐसे ऐसे एक हजार चतुर्युग होते हैं, तब ब्रह्मा जी का एक दिन होता है। और ऐसे ही युगों की एक रात्रि होती है। ऐसे सात दिन और सात रात्रि मिलाकर ब्रह्मा जी का एक सप्ताह होता है। ऐसे चार सप्ताहों का एक महीना होता है। और ऐसे ऐसे बारह महीनों का एक साल होता है। और ऐसे ऐसे ब्रह्मा जी के इक्यावन साल पार कर दिए ब्रह्मा जी ने। इतना पुराना ये हमारा sanatana-dharma है। भगवत गीता अर्जुन को कही गई पांच हजार साल पहले। जो भगवत गीता है वो भगवान कृष्ण ने आज से पांच हजार साल पहले कुरुक्षेत्र के युद्ध भूमि में अर्जुन को कही थी। और भगवत गीता के चौथे अध्याय के प्रथम श्लोक में प्रमाण है कि यही भगवत गीता भगवान कृष्ण ने सूर्यदेव विवस्वान को बारह करोड़ साल पहले कही थी। बारह करोड़ साल पहले। ऐसा नहीं है कि भगवत गीता की शुरुआत आज से पांच हजार साल पहले हुई। भगवत गीता तो करोड़ों करोड़ों युगों से अस्तित्व में है। फिर भगवान बुद्ध दो हजार पांच सौ साल पहले आए थे और बौद्ध धर्म की स्थापना की थी। ईसाई धर्म दो हजार साल से अस्तित्व में है, अर्थात जीसस Christ आज से दो हजार साल पहले आए थे। islam धर्म तेरह सौ साल से अस्तित्व में है। मोहम्मद पैगंबर आज से तेरह सौ साल पहले आए थे। तब से ये islam धर्म इस दुनिया में है। सारांश यह है कि सबसे पुराना sanatana-dharma है जो भगवान से प्रेम और सेवा कराना सिखाता है।